अपनी कताब शर्बदियां कुट्टा नो उस लेखगदे नाम लेखगया सी जो रितले टिब्यांच जम्मे आम जहे नक्षां ते मादरे जहे कद ते उस बलवांतगार गीनू मुडतों कड सके जो अकसर कैंदा हुंदा सी वो कलम नहीं डांग नन लेखदा है एक नसंग नाटकार कहाणी कार एकांगी कार ते नमी व्याही वोटी बलनों कित तेशंगार वरगी वारतक लिखन वडा गार गी पहली आलमी जंग विडे चार दसंबर उन्नीस सोडानू बठिंडे दे थे हासक के ले दे नाल लग दे एक कार च जम्या गार गी नैरी कलार कशिव चांदे चार पुत्रांचों एक सी कक्के रित्तेयांच खेड के पड़े गार गी दी माने उधी पड़न दे उमर वे ले उन्हा चारांप्रावनू अपने किसे मन्न वाले को ले आके पुछ्या सी केना चारांचों किस देट डवी चक्खर पैण गे तां बलवान्तगार गी वल होई उंगल ने उस दे टडवी चक्खरां दे नाड नाड उस दी किसमच पंजाबी साहती बादशाही वी लिख दित्ते सी शायत चारांप्रावाचों वो कल्ला ही पड़े लिख्या सी उदे जाननवाड़े अकसर कैंदेने के पैसे टके दे मामलेच वो जट्टा वरगा बाणियां सी एक वार उस दे सद्दे तेश दा नाटक वेखणाय मित्रानू इनामच मिली सारी रकम देन दी पेश कश्वी उदे ही हिस्से ओंदी प्रिंसिपल सार्बन सेंग आरगी ते लिखे अपने एक लेख्य गारगी दे मुहांदरे वरे लिखदेने के समद्दर काद तालू बुल पोपडा नाक अद्दा गंजा सिर कानकवनना रंग मिनियां तोल मियां गल्लां ते पड़किल्ले रंग दे कपडे बठिंडे दे बाणिये दा हूबू हुलियाए उदी मावनू मुहबबत नाल बलांत आख दी सी ते हो बलांत अपने बेल्लेयाँच उस दिया मुहबबत नादे किस से ते कुडियां वलोस देपर कित तवार नंगे साच ते बेवाकी नाल देखन करके हमेशा चार्चा जरेंदा सी कईया नू हरानी हुन दी सी कि समद्धर जे इस बंदे नू कुडियां के में अपना दिल दे बैठ दियाने अपनी सवे जीवनी नंगी तो पविच्चो लिखदाए कि स्याटल च रेंदेयां उस दा तेन कुडियां नाल रिष्टा चल रहा सी उसनू समझ नहीं से आ रहा कि उ किसनू चुने ते खीरों ने जीनी नू बठिन बेदी नू बना के सब नू हरान कर देता उँ अपनियां बाउतियां लिखता किसे नू डीक देयां लिखया करदा सी एक उस्यानी जनानी बांग उन्हों अपनियां गलां ते लिखतानों ताड़का लौन दी बड़ी आदत सी प्रिंसिपल सरवन सिंगे से लेक्च लिख देने मैं गारगी नू नीडें जानता हा उस दियां लिखता उस दे चुठे वादियां उस दियां कमजोरियां नू खुर्द भी नाड़ तक के आए उदा पहला इश्क संगीत सी लिखदाता उ यू लगदा जिमें कोई आदमी दुजी थां ब्याय गया हुए उदियां गलां ते लिखतां जिखिचे टकोरां ते नाखराए ओह गारगी नू टकियां गलानू नंगियां करन वड़ा अबल ता जिदा लेख कमन देने कालज दे दिनावे चो कब तावा लिखिया करता सी यो गलाने जो लोक उस बारे करया करते सी पर अपने बारे ओह शर्बदियां कुटतां जो लिखदाए उस लेजे नड बेलियां दियां मैफला चटकारें वड़ियां गलान करन वड़ा गारगी स्टेज दे दो बोल बुल्णतों भी चजगदा सी इक वार दा किस्सा उ लिखदाए कि उस दा नाटक खिड़ा जा रहा सी नाटक शुरू होन चो दस मिंट दी देर सी पर बंदकाने गारगी नो आखेया कि उ दर्शका दे सामने नाटक देर नड शुरू होन दी गलाख देवे उदे ना करन दे बावजूद भी उन जवर दस थी स्टेज दे तक दित्ता गया उ लिखदाए की स्टेज दे उस दियां लत्ता का मनलग पन्या बुल फर्क रहे सन रंग पिड़ा जर्द हो गया अखां के पंबू तारे दिख रहे सन कबराट उस दी तकरीर को जिस तरह दरूर तार्ण कर गी दोस्तो आज जसी नाटक दस मिंट दी देरी गड़ी लेट हो जान करके माफ करना माफ करना बाहर माफ करना बारश है अते साड़े हीरो साब शिंगार कामरेच माफ करना जे तुसी दास मिंट रोड़ा ना पाओ माफ करना माफ माफ दे कह के उस तेजतों लड़ खड़ूंदा हो या चले गया उ लिखदा है किसे दी उड़ीक विच खास कर जे उड़ीक किसे कुड़ी दी होवे ताँ उस दे इंतजार जे कदे भी टैल दे टैल दे नहीं सगों बेताब भी जुस दे ख्याल इननी तेज दोड़न लग जान देने कि उननों शान्त कर लने यो बहुत कुछ लिख दिन दा है अंग्रेज जी साहे ते प्लिटीकल साइंस दी एम में पड़या गारगी किते परभैसर लगदा किते तसीलदार पर लिखन ले उसने पंजाब पी चुनी जदो उसने लेखना शुरू किता ता पंजाब भी साहे तवेज पहला तो इन कहीं पलवंत सन एसले गारगी ने अपना ना उना नानों वक्खरा रखन दी मिस्टर गारगी लेखना शुरू कर देता ओदे दोस्तानों दा ना पहलनों पहल बढ़ाई हासो हिना लग्या ओँ मुफटच अपनी कताब किसेनू नहीं सी दिन दा उसनू लगदा सी के मुफटच मिलिया कताब आते देखे थेटर दी किसेनू कोई कधर नहीं हुन दी शुरू आदे दिना विच जद उसने कहाणियां लिखनियां शुरू कितीयां तो उसने गुरबाक सिंग प्रीत लडी तो लावा किसेनू नहीं सी पड़ेया उसने उस वक्त पंजाब बी दी कोई कताब नहीं सी पड़े एसा हसाब नाड़ों खोदनू अनपड लेख कहनदा सी उसने लिखदा आए के बाच्पंच मैनू पेंड नाड़ बड़े नफरत सी मैनू लगदा सी के शैर दी लोकां दी जिन्दगी जबड़ा रमांच हुनदा है फिर जदो पैरस, लंडन, निवार को माया ता उदो मान पिंड जाननों तरसन लगदा साथ साल दी उमर तक हुन नंगे पैर रेत्ते ते तोर्दा रहा वो कहनदा है के एननी उमर तक हुन बूट नहीं संजुड़े पर हुन जदो बूट पागे रखदा ता उदा रेत्ते ते नंके पैर तोर्दनों जी करदा है कई वार उसनों अपने वारे कई बैम हुन लग जन्दे किसे दी मौत तों आनके उन लगदा के वो भी छेती ही मर जावेगा किसे दी बमारी वरे सुन के वो खुद बिमार हुन दा वैम पाल लेंदा उसनों बुड़ा ते मोटा हुन दा सुपना वे ड्राद अन्दा सी इसे लिए शायदो हमेशा जवान दिखन दी कोशच गूडे कपडे पाके रखदा सी प्रिंसीबल सर्वन सेंग केंदे ने के उस सठादी उमर विच वी पंताली दा लगदा सी उदा कारवी आकसर उदे दोस्तांच चर्चा दा विशा बने आरेंदा उदे बाधे दोस्त उस दे इंग्रेज जन वाटी जिन्नीनु वेखन देई बहान्य नाण उस दे कर चले जन देसन बारली कराक्रीच परुस्य जन दा खाणा वलैती कार ते वलैती वाटी ते दो गुड्यां वरगे न्याने दोस्तांच कई दिन गल्वाद दा विशा बने रेंदेसन नंगी तो पज जिन्नी दे किसे होर नाड ते गारगी दे किसे होर नाड सबंदानू उसने बिना किसे चजग दे लिखे आए जदों दी वाटी जिन्नी उसनू छड़के चली गई तो उसने उसनू वापस लेओन दी बड़े तरले मारे पर मुड का देश्च कामियाब ना हो सकया उस दियां लेखतां खासकार चटकारे दार वारतक दे लखा मरीज सन उसनू नाटक लोहा कुट लोहारां पर लिख्या गयाए जिस कारकेसनू लोहारां दा गुस्सा विशैना पया पर अजविस्दा ही नाटक हर इक दी जवान दे रेंदाए उसनू लोहा कुट सैल पत्थर नमा मुड केसरो कनक दी बल्ली सल्टान रजिया तूनी दी अग नाटकां ते क्वारी टिस्थी पत्थन दी बेडी कांगी नाटकां ककारिता नावल मिर्चा वाला साध ते काला अंब कहानी संगराय रेखा जेतर शर्बदिया कुटना ते स जावे जीवनी नंगी तो पले हमेशा याद रख्या जावेगा। अंबे उस दी मौत हो जानते वी उसदे पुत्तर दती इने उस दी यांस्थियां बठिंडे दी नहर विचतारियां। उदे तुर जानतो बाद उनु टिब्यांदा पुत्त कहके नवाजना ही उसदी सब तो टुकमी पशाने। कज्ये साच नू निंगा करके लिख देन वाळा। टिब्यांदा पुत्त कारगी आखर नूना टिब्यांदे वीची जासमाया। जिसले विचती रूप पुरित दुनियाच को मनतो बाद भी तसल्दी पाल देसी। झाल झाल